Hello everyone, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूं Assistant Professor Rohini Pimpalkar. और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्लेटो जी के बारे में। प्लेटो जी के ऊपर जो क्वेश्चन सीरीज़ है वो हम लेकर आए हैं हिंदी में, तो हम उसे एक एक करके क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अफलातून किस चिंतक का अरबी भाषा का विकृत नाम था? अब देखिए अफलातून किसे कहा जाता है? प्लेटो को। नेक्स्ट है हमारा, प्लेटो की अकादमी में किस विषय, किसके अध्ययन पर अधिक जोर दिया गया था, मतलब किस विषय को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता था, वो था ज्यामिति के ऊपर। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सी प्लेटो की रचना नहीं है, मतलब कौन सी बुक प्लेटो द्वारा नहीं लिखी गई। इसका आंसर हो जाएगा पॉलिटिक्स, क्योंकि पॉलिटिक्स जो बुक है ये किसने लिखी है? एरिस्टोटल, मतलब अरस्तु ने। तो रिपब्लिक, लॉज और साथ ही में साथ में स्टेटमैन, तो ये बुक किसने लिखी है? प्लेटो ने। ये तीनों बुक किसने लिखी है? प्लेटो ने। ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, रिपब्लिक राजनीति शास्त्र का ग्रंथ नहीं किंतु शिक्षा पर कभी भी लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है, यह कथन किसका है? अब देखिए यहाँ पे रिपब्लिक की बात की है इस बुक की, और यहाँ पे political science को नहीं बल्कि यहाँ पे शिक्षा के ऊपर महत्व दिया गया, इस तरीके की बात किसने की थी? रूसो ने। नेक्स्ट है हमारा, प्लेटो की किस कृति को राजनीतिक कल्पना लोक कहा गया है? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रिपब्लिक, क्योंकि इसमें उन्होंने कहा है कि लोग के, के ऊपर शासन करने का अधिकार Philosopher king को होता है और हर एक राज्य एकदम परफेक्ट आदर्श राज्य होना चाहिए, ऐसा रियल में पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। तो इस वजह से इस जो बुक है उसमें जो बातें कही गई इसके ऊपर हमेशा से हमेशा से निंदा होती है कि ये क्या है, एक राजनीतिक कल्पना लोक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के आदर्श राज्य का निर्माण करने वाले कितने वर्ग हैं? तो इन्होंने तीन वर्ग के बारे में कहा गया था इनके द्वारा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के न्याय सिद्धांत की प्रमुख विशेषता है। अब देखिए प्लेटो ने जो न्याय सिद्धांत बताया गया था तीनों वर्गों के लिए, उसमें उन्होंने क्या कहा कि हर एक वर्ग के लिए एक विशिष्ट कार्य रहेगा, मतलब संरक्षण वर्ग है तो वो संरक्षण का काम करेगा, जो व्यापारी वर्ग है वो व्यापारी का काम करेगा, इस तरीके की बातें उन्होंने कही है। तो कार्य विशेषता का सिद्धांत इन्होंने बताया था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के अनुसार मानवीय आत्मा मीन्स व्यक्ति में तीन तत्व या नैसर्गिक प्रवृत्तियां होती हैं। इन्होंने क्या कहा था कि वासना, साहस और बुद्धि, इस प्रकार की तीन जो प्रवृत्तियां हैं वो हर एक इंसान के अंदर होती है, इनमें से कोई भी एक। ओके, तो उसी तरीके से उसे हमेशा से जीवन यापन करना पड़ता है। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो की शिक्षा पद्धति का प्रमुख लक्षण है। अब देखिए प्लेटो जी ने जो एजुकेशन सिस्टम बताई थी उसमें उन्होंने एजुकेशन बताया था शारीरिक शिक्षा और मानसिक शिक्षा। शरीर शिक्षा मतलब व्यायाम वगैरह जो शरीर को सुदृढ़ करे, और मानसिक शिक्षा मतलब आपको एजुकेशन के साथ साथ संगीत भी सीखना है, मतलब आपके मन को भी वो क्या करे, स्ट्रॉन्ग करे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत का प्रमुख लक्षण है। अब देखिए इन्होंने जो क्या बताया था, शिक्षा का सिद्धांत बताया था, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात जो इंटरेस्टिंग है, जो अभी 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 बहुत से स्टेट में लागू हुई है या फिर देश में लागू हुई है, हमारे भी देश में अभी अभी लागू हुई है, राज्य द्वारा नियंत्रित तथा अनिवार्य शिक्षा देना। देखो कंपलसरी एजुकेशन सभी के लिए बताई गई थी, तो ये इन्होंने बहुत ही पहले बता दी थी प्लेटो जी ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के अनुसार उच्च शिक्षा किस वर्ग के लिए थी? अब देखिए प्लेटो के अनुसार उच्च शिक्षा सिर्फ और सिर्फ जो एग्जामिनेशन में जो पास होता है, आगे के एग्जामिनेशन में जाता है, वो होता है संरक्षण वर्ग। वही एक एक करके हर एक क्वेश्चन, हर एक एग्जाम को पास करके जाता है और वो आगे चल के संरक्षण वर्ग बनता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो की सामन साम्यवादी व्यवस्था किसके लिए है? अब देखिए प्लेटो की जो साम्यवादी व्यवस्था थी वो सिर्फ और सिर्फ संरक्षण वर्ग के लिए थी, मतलब option number A is right. Next question है, किस वर्ग को प्लेटो ने निजी संपत्ति रखने का अधिकार दिया था? मतलब यही एक जो वर्ग होगा वो निजी संपत्ति रख सकता है, वो था उत्पादक वर्ग। अब देखिए संरक्षण जो संरक्षण वर्ग होगा या फिर जो सैनिक वर्ग होगा या फिर जो शासन करेगा उसको निजी संपत्ति रखने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं होगा, इस तरीके की बातें उन्होंने कही थी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, हमारे नगर राज्य में तब तक कष्टों का अंत नहीं होगा जब तक दार्शनिक राजा न होंगे या इस विश्व के राजाओं और राजकुमारों में दर्शन की भावना की और सत्ता न होगी। अब देखिए उन्होंने कहा कि education is very very important जो भी रूलर होंगे उनके लिए, और दर्शन के बारे में उन्हें बहुत ही अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। तो इस तरीके की बातें कही थी प्लेटो द्वारा। नेक्स्ट है हमारा, दार्शनिक राजा के शासन से प्लेटो का तात्पर्य है। अब देखिए दार्शनिक लोग मतलब फिलोसोफर जो king होगा, इससे उनका जो तात्पर्य है वो है विवेक का शासन, मतलब जो भी लोग एजुकेटेड रहेंगे वही क्या करेंगे, शासन करेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो ने अपनी किस कृति में उप आदर्श राज्य की विवेचना की? अब देखिए उप आदर्श राज्य का मतलब होता है कि उन्होंने पहले तो क्या कहा कि नहीं, पूरा का पूरा जो भी राज्य रहेगा वो एकदम आदर्श राज्य रहेगा। वो क्या रहेगा, आदर्श, रिपब्लिक का में उन्होंने क्या कहा, आदर्श राज्य होना चाहिए। लेकिन बाद में जब उनको पता चला रियल में ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, प्रैक्टिकल जब किसी राजा ने उनको बुलाया और कहा कि नहीं आपको आदर्श राज्य बना के देना ही है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाए थे, तो इस वजह से उन्होंने उनको बेच दिया था स्लेव मार्केट में। तो इस तरीके की बातें उनके बारे में कही जाती है। फिर उन्होंने मॉडिफिकेशन किया अपनी कॉन्सेप्ट के अंदर और उन्होंने आदर्श राज्य से हटकर अपनी कॉन्सेप्ट के अंदर मॉडिफिकेशन किया उप आदर्श राज्य, और ये बातें उन्होंने की है अपनी बुक लॉज में, जो उन्होंने अपने सबसे अंतिम समय में लिखी थी। इस वजह से इस बुक के बाद में लोगों ने प्लेटो को मैच्योर प्लेटो कह के पुकारा था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के उप आदर्श राज्य में कितनी जनसंख्या बतलाई? अब देखिए उन्होंने जो पॉपुलेशन है किसी भी राज्य की वो कितनी होनी चाहिए तभी उसका विकास हो सकता है। तो इस बारे में उन्होंने कहा था कि 5040 जो है वो लोक संख्या होनी चाहिए, तभी किसी राज्य के ऊपर अच्छे से राज्य किया जा सकता है, वो फूल फला सक फल सकता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के उप आदर्श राज्य की आधारशिला है कानून की सत्ता। अब देखिए इन्होंने कानून को सबसे पहले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया, किसमें, हाँ, उनकी जो मॉडिफिकेशन बुक है लॉज में। और रिपब्लिकन में किसको उन्होंने आधारशिला बताया था, आदर्श राजा का शासन, ओके, विवेक का शासन, इस तरीके की उन्होंने बात कही थी। जनता का शासन तो उन्होंने बिल्कुल भी नहीं बोला था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस विचारक विचार को इतिहास के लिए अमर है? अब देखिए प्लेटो का कौन सा विचार है जो बहुत ही ज़्यादा अमर है, तो वो है प्लेटो का विचार, सामान्य इच्छा का विचार, आदर्श राज्य का विचार, संविधानों का वर्गीकरण। अब देखिए इन्होंने कौन सी कॉन्सेप्ट लिखी बताई थी, प्लेटो जी ने बताई थी हमें कॉन्सेप्ट आदर्श राज्य की, मतलब option number B is right, क्योंकि सामान्य इच्छा के बारे में किसने बताया था, रूसो ने बताया था। संविधान का वर्गीकरण किसने बताया था, तो एरिस्टोटल ने बताया था संविधान का वर्गीकरण। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा प्लेटो से संबंधित नहीं। अब देखो प्लेटो ने कौन कौन सी बुक नहीं लिखी है, इस तरीके का क्वेश्चन हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि पॉलिटिक्स जो बुक है वो किसने लिखी है, एरिस्टोटल ने। और रिपब्लिक बुक सबसे पहले लिखी हुई थी प्लेटो के द्वारा, जिसमें उन्होंने आदर्श राज्य के बारे में बताया था। और लॉज में उन्होंने क्या कहा कि नहीं आदर्श राज्य नहीं होगा बल्कि उप आदर्श राज्य होगा जो प्रैक्टिकल होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्लेटो के अनुसार आदर्श राज्य में कितने वर्ग होते हैं? अब देखिए इस तरीके का क्वेश्चन वही रहता है, बस वो घुमा फिरा के आपको पूछा जाता है। तो देखिए प्लेटो के अनुसार आदर्श राज्य में कितने वर्ग होते हैं, तीन वर्ग। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस विचारक को इतिहास का प्रथम फासिस्ट या फिर फांसीवादी कहा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा प्लेटो को, क्योंकि उन्होंने क्या कहा था कि साम्यवाद होना चाहिए और हर एक ने वही काम करना चाहिए जो राज्य द्वारा उसे दिया जाता है। तो इस तरीके की बातें कही थी, इस वजह से उन्होंने प्रथम फासिस्ट कहा जाता है। और ये जो बातें उन्हें कही गई थी ये किसके द्वारा की गई थी, कार्ल पोपर द्वारा। तो ये उनके बहुत बड़े क्या थे, बहुत ज़्यादा इन्होंने उनके ऊपर टीका की थी, टिप्पणी की थी, तो इस वजह से इसका नाम हो जाता है प्रथम फासिस्ट, प्लेटो का नाम। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, चलो तो आज हमने सिर्फ बाईस ही क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए हैं, बाकी के क्वेश्चन हम अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में लेकर आएंगे आपके लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। Please watching Pimpalkar Academy. Thank you for watching our YouTube channel Pimpalkar Academy and please subscribe our channel. Thank you.